नमस्कार दोस्तों, सो आशा करता हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और मन लगा के पढ़ रहे होंगे, ठीक है। तो आज जो हम लोग हैं देखेंगे कि हमने अभी तक क्या कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। एक चीज़ आपको हमेशा ये पता होना चाहिए कि हमने क्या पढ़ लिया और हमें और क्या-क्या पढ़ना है। तो आज हम बात करेंगे कि इन 20 जनवरी से जो आपका स्टार्ट हुआ था, ठीक है, और आज है आपका 23 जनवरी, ठीक है, मतलब 3 दिन आपका क्लासेस हुए और आपने क्या कंप्लीट कर लिया। आप समझोगे कि आखिर आपने क्या-क्या टॉपिक कंप्लीट कर लिया और वो कितना इंपॉर्टेंट था, ठीक है। कोई भी ऐसा टॉपिक आपको नहीं कराया गया जहां से आपको क्वेश्चंस देखने को नहीं मिलेंगे, चाहे वो बायोलॉजी हो, चाहे वो आपका हिस्ट्री हो, चाहे आपका करंट अफेयर्स हो। सबसे पहले मैं बात करूंगा करंट अफेयर्स को। टोटल 3 दिन हम लोग ने सिर्फ एक मंथ के करंट अफेयर्स पे काम किया। सिलेक्शन आपका श्योर है, बस जो चीज़ें बता रहा हूँ उसको फोकस्ड होके जेन्युइन तरीके से बोलते हैं ना, एकदम ऑनेस्ट तरीके से आपको करना है। चलिए, तो हम लोग हिस्ट्री में अभी तक हम लोग ने क्या पढ़ लिया, आज पूरा का पूरा, आज और कल मतलब सैटरडे संडे आप पूरी तरीके से रिवीजन करोगे। मेरे वीडियोस आपको सैटरडे संडे को स्पेशल कुछ वीडियोस देखने को मिलेंगे, चाहे वो करंट अफेयर्स को मैं ट्रिक का बनाऊं, चाहे स्टैटिक जीके का बनाऊं, ठीक है। चलिए, तो आपने हिस्ट्री का अगर मैं बात करूं तो प्राचीन भारत से हमने इतिहास में स्टार्ट किया था और हमने सबसे से पहले पढ़ा था सिंधु सभ्यता। सिंधु सभ्यता में आपने 3 वीडियो कंप्लीट किया, जिसमें पहला वीडियो था आपको पूरा सिंधु सभ्यता से जो जो क्वेश्चंस आए हुए उन, उनको आपको पहले तो समझाया गया, फिर उसको पढ़ाया गया। उसके बाद आपका एक वीडियो आया था कि सिंधु सभ्यता में, ठीक है, कौन सा स्थल किस नदी के किनारे था, वहां से क्वेश्चन आते तो उसके लिए आपको स्पेशल वीडियो बना के दिया गया था, और किस स्थल से क्या मिला था उसके ऊपर भी एक स्पेशल वीडियो बना गया। तो 3 वीडियो में आपने कंप्लीट किया था Indus valley civilisation. Make sure इसको आपके पास पीडीएफ होगा, रिवीजन आप जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद Vedic civilization, one of the most important topic, वो भी मैंने आपको पढ़ाया था, चाहे उत्तर वैदिक काल हो चाहे आपका पूर्व वैदिक काल हो, ठीक है। तो इसको भी आप रिविजन कर लीजिएगा, ठीक है। पूरा आपने अच्छे से पढ़ा है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बस एक होता है ना ग्लैंस देना, ठीक है, अच्छे से एक बार एक, एक बार पढ़ डालिए उन चीज़ों को, ठीक है। उसके बाद आपने पढ़ा वैदिक सिविलाइजेशन, उसके बाद आपने पढ़ा महाजनपद, उसके बाद आपने पढ़ा महाजनपद के जो राजधानियां हैं उनके आपने ट्रिक से पढ़ा, उसके बाद आपने पढ़ा बुद्धिज्म। तो बस 3 दिन में आपने हिस्ट्री में इतने टॉपिक कर लिए जहां से श्योर शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे। बस आज इसको आपको आराम से कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। तो ये था हिस्ट्री में। करंट अफेयर्स को आपको फिर से अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको एडुटेरिया प्लस आपको स्पीडी को मिला के दिया। स्पीडी में अगर आपने ध्यान दिया तो सिर्फ वन लाइनर दिए हुए, ठीक है, और फिर से एडुटेरिया में आपको पार्ट वाइज में दिया, मतलब अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम, राष्ट्रीय घटनाक्रम। तो चीज़ें बस आपको फॉलो करनी है और कहते हैं ना आपका सक्सेस आपका इंतजार कर रहा है, ठीक है। तो ये था हिस्ट्री में।
और जैसे कि आज आपका मोस्ट प्रोबेबली आपका आज टेस्ट होगा बिटवीन तीन से चार के बीच में आपका करंट अफेयर्स का टेस्ट होगा, और जो नहीं लाइव दे पाएंगे वो ऑफलाइन देख लीजिएगा। उसके बाद हम लोग कर रहे हैं साइंस, ठीक है। साइंस में हम लोग ने पाचन तंत्र कंप्लीट कर लिया। उसके बाद फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन जिसको वर्गीकरण बोलते हैं, मतलब जंतुओं का वर्गीकरण। उसके बाद पादप हार्मोन और उसके बाद जंतुओं में जितने हार्मोन्स पाए जाते हैं, बेसिकली हम लोग ने अंतःस्रावी ग्रंथियां पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया। तो ये भी जितने भी टॉपिक है, अगर एक भी अगर साइंस में क्वेश्चंस बनते हैं तो श्योर शॉट है। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन मतलब वर्गीकरण से बनते हैं, पांच तरीके का जो वर्गीकरण होता है विटिकर ने जो दिया था। प्लांट हार्मोन से हमेशा, पादप हार्मोन से हमेशा क्वेश्चन बनता है, उसी तरीके से ह्यूमन हार्मोन से तो श्योर शॉट। आप समझ सकते हो कि जिस तरीके से मैं चीज़ें करवा रहा हूँ आपको कितना इंपॉर्टेंट वो टॉपिक है, ठीक है। ये था आपका साइंस का पहला पार्ट। उसके बाद स्टेटिक में जाते हैं तो हम लोग ने फेमस आर्टिस्ट कर लिया। फेमस आर्टिस्ट मतलब जो इंपॉर्टेंट कलाकार है, कौन कलाकार क्या बजाता है, कौन सा डांस करता है। उसके बाद हम लोग इंपॉर्टेंट किताब पढ़ लिए, उनके ऑथर पढ़ लिए, उनके बाद इंपॉर्टेंट डांस जितने भी वो पढ़ लिए। हेड क्वार्टर्स, ठीक है, हेड क्वार्टर्स हमने पढ़ा है। उसके बाद इन्वेंशन, ठीक है, किसने क्या इन्वेंट किया था। एक चीज़ और समझ, जब आप जब स्टेटिक जीके पढ़ते हो तो मैंने क्या किया, मक्खन आपको सिर्फ पढ़ा है, ठीक है। तो अपने लेवल पे भी थोड़ा ट्राई करना है, जैसे कि इन्वेंशन मैंने दस से बारह मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्वेंशन करवाए, बट आपको अपने लेवल पे भी कर लेना है। आप आज कमेंट करोगे कि जो क्या कमेंट करोगे कि आपने कुछ नया पढ़ा है कि नहीं। जैसे कि इन्वेंशन में बहुत सारी चीज़ें और नया नया आप इंक्लूड कर सकते हो, तो थोड़ा आप उस पर जरूर दीजिए। दस से पंद्रह मिनट आप यूट्यूब पे कोई नए अच्छे टॉपिक्स भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है। जैसे कि इन्वेंशन हो गया, नेशनल पार्क मैंने आपको करवा दिया खैर, और ये इंटरनेशनल हेडक्वार्टर भी कर, अंतर्राष्ट्रीय मतलब जो हेडक्वार्टर्स है, जैसे कि पूछ लेता है डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है, यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ है। उसके बाद स्पोर्ट्स मैंने आपको करवाया, ठीक है। स्पोर्ट्स में बहुत मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि किस खेल में कितने प्लेयर होते हैं, ये सब चीज़ मैंने करा, और प्राइजेस भी मैंने आपको करवा दिए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो प्लीज़ आज अच्छे से रिवीजन कर लेना, बहुत सारे टॉपिक है आज और आपको कल आराम से रिवीजन कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर हम लोग मंडे से एकदम लगेंगे और बहुत जल्दी हम लोग ये एंशिएंट हिस्ट्री खत्म करके फिर हम लोग डायरेक्टली मॉडर्न में जाएंगे। मिडीवल में थोड़ा अभी कम टाइम देंगे, मिडीवल में बताऊंगा कि क्या-क्या पूछा जाता है, पर अगेन मैं डिटेल में चीज़ों को पढ़ाने वाला हूँ और जल्दी से ख़त्म करेंगे ताकि हम लोग रिवीजन कर पाए, ठीक है। बायोलॉजी के बाद मेनली बायोलॉजी मुझे ख़त्म करना है, बाकी जो फिजिक्स और केमिस्ट्री उसका मैं आपको बता दूंगा कि क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। जल्दी से टॉपिक को ख़त्म करके मेन जो सक्सेस का जो मेन मोटो है, ठीक है, सक्सेस पाने के लिए मेन आपको मोटो ये रखना चाहिए कि आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना है, ठीक है। So thank you so much guys. देखो और एक चीज़ मैं यहाँ बता दूँ, जो मैंने कहा था कि आपको लूसेंट से प्रैक्टिस करना है, तो एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि लूसेंट के जो क्वेश्चंस आपको नहीं पढ़ने उसको आप वन लाइनर में लिख लिया करो, ठीक है, अपने नोट में। और सब्जेक्ट वाइज मैंने आपको बोला है नोट बनाने के लिए, क्योंकि आप फिर से बुक से रिवीजन नहीं कर पाओगे, बार बार एमसीक्यू आप नहीं देख पाओगे, तो वन लाइनर में चीज़ों को लिख लो। जैसे कि आपने मान लो क्या पढ़ा, बुद्धिज्म पढ़ा, बुद्धिज्म तो मैंने आपको पूरा पढ़ा है, कुछ नया मिल गया, ठीक है, जो आपको लगा कि शायद सर ने नहीं पढ़ा है, तो उसको वन लाइनर में आप लिख लो, ठीक है।
इस तरीके से करना है, सब्जेक्ट वाइज नोट भी बना लेना है। तो आराम से पढ़िए, कुछ भी डाउट होगा तो बताइएगा। बाकी हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद।